मालदीव की संसद के स्पीकर मोहम्मद नशीद ने कल एक चौंकाने वाली जानकारी दी। उन्होंने कहा है कि इस्लामिक उपदेशक के नाम पर अपनी दुकान चलाने वाले जाकिर नाइक ने मालदीव आने की इच्छा जताई थी, मगर हमने उसे इजाजत नहीं दी है। इसका मतलब यह है कि मनी लॉन्ड्रिंग का धोबी कपूत अब मलेशिया से बोरिया बिस्तर समेट कर निकलने की फिराक में है। वह तीन सालों से मलेशिया में शरण लिए हुए है। हालांकि भारत ने उसके प्रत्यर्पण की औपचारिक अपील की थी, लेकिन मलेशिया सरकार ने यह अपील ठुकरा दी थी। पीएम मोदी ने सितंबर में रूस में पांचवें पूर्वी आर्थिक मंच की बैठक से इतर मलेशिया के पीएम मोहम्मद महातिर से मुलाकात की थी। इसी दौरान नाइक के प्रत्यर्पण पर चर्चा हुई थी, पर इस वक्त जाकिर नाइक खुद वहां की सरकार के लिए मुसीबत बन गया है। उसने वहां रह रहे हिंदुओं और चीनियों को लेकर आपत्तिजनक बयान दिया था, जिसके बाद उसके उपदेश देने पर रोक लगा दी गई थी। यानी जिस तरह जाकिर नाइक के मलेशिया से निकलने की जानकारी सामने आई है, उससे स्पष्ट है अब वहां उसके लिए रहना मुश्किल होता जा रहा है। भारत सरकार का दबाव मलेशिया सरकार पर लगातार बढ़ रहा है। खासतौर से भारत ने मलेशियाई पाम ऑयल का आयात कम करके उस दबाव में और बढ़ोतरी कर दी है। दुनिया की अन्य मुस्लिम कंट्री भी जाकिर नाइक को अपने यहां शरण देने के पक्ष में नहीं है। खुद पाकिस्तान भी उसे पाकिस्तान में प्रवेश देना नहीं चाहता है। ऐसे में नाइक के लिए सारे दरवाजे धीरे धीरे बंद होते जा रहे हैं। भारत सरकार की नीति यही है कि जाकिर पर इतना दबाव बढ़ा दिया जाए कि वह खुद भारत में आकर सरेंडर कर दे। कम से कम मालदीव की संसद के स्पीकर के बयान से जाकिर नाइक पर बढ़ रहे दबाव की पुष्टि जरूर होती है और इससे भारत की उस योजना का भी पता चलता है जिससे वह जाकिर नाइक का सरेंडर कराने की ओर बढ़ रही है। इसी के साथ अनुमति दोस्तों, जय हिंद।